अब अगला लेखांकन अनुपात हम देखेंगे स्थाई परिसंपत्ति आवर्थ अनुपात याने कि फिक्स एसिट्स टर्न ओवर रैशियो जब हम फिक्स एसिट्स टर्न ओवर रैशियो की क्यालकुलेशन करते हैं तो इसके पीछे हमारा उद्देश्य होता है कि जो संपत्यों पर किये गए विन्योग से कितना अतरिक तिलाब मिल पा रहा है वास्तों में ये वो अनुपात है जो ये दर्शाता है कि स्थाई संपत्यों में विन्योग की सहायता से कंपनी अपने विक्रे को कितना परिवर्थित कर पा रही है जो एक उद्देश लेके चलती है company अपने विक्रे को बढ़ाने का turnover को बढ़ाने का क्या इन 27 संपत्यों में विन्योग से उसका ये उद्देश्य पूरा हो पा रहा है जब भी हम इसकी calculation करते हैं तो एक आदर्श अनुपात की हम बात करते हैं जब हम 27 संपत्यों में विन्योग पर आवर्त की गड़ना करें तो यह जितना अधिक हो यह रैश्यों जितना अधिक होगा जितना परसेंटेज इसका अधिक होगा उतना ही यह अच्छा माना जाएगा company के दृष्टी कौन से आईए देखें इसके लिए हम कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं इसके लिए हम फॉर्मूला यूज करते हैं संपत्ति आवर्थ अनुपात बराबर बेचे गए माल की लागत या विक्रे बटे इस्थाई संपत्ति यानि कि Fixed Assets Turnover Ratio equal to cost of goods sold or sale divided by fixed assets अब यहां पर जब हम cost of goods sold यानि कि बेचे गए माल की लागत की बात करें तो अलग-अलग condition में यहां भी हमको अलग-अलग formula यूज करने पड़ेंगे जैसे कि अगर question में केवल sale और gross profit ही दिया गया है तो उस condition में हम cost of goods sold के लिए sale में से gross profit को minus कर देंगे क्योंकि actual जो cost होती है उसमें जब profit, gross profit को हम जोड देते हैं तो हम selling price के calculation करते हैं तो यहां पर जब हम sale में से gross profit को अलग कर देंगे तो हमको cost of goods sold मिल जाएगा या फिर एक condition यह हो सकती है कि question में opening stock और closing stock से related कुछ जानकारिया दी हो ऐसे condition में हम cost of goods sold की calculation के लिए जो formula यूज करेंगे वो होगा opening stock plus purchase plus direct expenses minus closing stock यहां हमको एक बात का विशेज ध्यान रखना है कि जो direct expenses होते हैं उनको हम purchase related expenses ही मानते हैं और जब हम formula यूज करते हैं तो purchase की जो price होती है उसमें direct expenses की पूरी price को include करके लिख देते हैं तो overall यहां हम एक formula यूज करेंगे opening stock plus purchase minus closing stock और इसके base पे हम cost of goods sold find out कर लेंगे या एक condition हो सकती है कि हमको यहां पर ना तो opening stocks related कोई जानकारी दी गई है ना closing stocks related जानकारी दी गई है और ना इसके अतरिक्त gross profit के बारे में कोई जानकारी है तो ऐसी condition में sale की जो amount दी हुई होगी उसी को हम cost of goods sold मानकर calculation करेंगे दूसरी बात जो इस formula में आती है वो है fixed assets हमने देखा कि total assets जो होती है वो दो भागों में बढ़ जाती है एक current assets और fixed assets इसके अंदर भी हमने assets के बहुत सारे classification देखे थे अगर fixed assets हमको यहां पर लिखना हो तो फर्म के जितनी भी fixed assets होती है उनको हम total करके लिखते हैं for example building दी हुई होगी machinery दी हुई होगी furniture, motor vehicle इस तरह के जो assets होंगे उनको हम total करके fixed assets के जगाप लिखतेंगे और जब हम cost of goods sold calculate कर ले, fixed assets calculate कर ले तो फिर हम उसको इस formula में put करके बहुत आसानी से fixed assets turnover ratio की calculation कर सकते हैं तो आए इससे related कुछ क्रियात्मक प्रश्णों को हल करें स्थाई परिसंपत्ति आवर्थ अनुपार fixed assets turnover ratio के लिए हम formula यूज करते हैं स्थाई संपत्ति आवर्थ अनुपार बराबर बेचे गए माल की लागत या विक्रे बटे स्थाई संपत्ति यहां पर हम cost of goods sold के लिए sale में से gross profit को minus करते हैं या फिर stock based पर अगर हमको calculate करना है तो हम use करेंगे cost of goods sold equal to opening stock plus purchase plus direct expenses minus closing stock यहां पर स्थाई संपत्तियों से आशे भूमी भवन यंत्र मशीन या furniture जैसी संपत्तियों से है Assets turnover ratio के लिए हम formula use करेंगे पहला total assets turnover equal to net sale or cost of goods sold divided by total assets दूसरा fixed assets turnover स्थाई संपत्ति आवर equal to net sale or cost of goods sold divided by fixed assets तीसरा चल संपत्ति आवर्थ current assets turnover equal to cost of goods sold upon current assets यह हम को एक बात का विशेज धियान रखना है कि अगर sale या cost of goods sold में से कोई एक राशी उपलब दो तो यहां पर इस आवर्थ में उसी आधार पर जो भी राशी question में दी गई है उसके आधार पर हम calculation करेंगे और अगर cost of goods sold और sale दोनों दे दिया गया हो तो ऐसी condition में हम दोनों आधार पर यहां पर आवर्थ calculate करेंगे लेकिन चल संपत्ति आवर्थ जो है वो cost of goods sold के base पे ही calculate करनी चाहेंगे पूंजे आवर्थ अनुपात capital turnover ratio पूंजे आवर्थ अनुपात के लिए हम formula यूज करेंगे पूंजे आवर्थ अनुपात बराबर बेचे गया माल की लागत या वित्रे बटे कुल पूंजी Capital turnover ratio equal to cost of goods sold or sale divided by total capital या विन्योजित कुंजी calculate करनी के लिए हम किन किन मदों को जोड़ेंगे और घटाएंगे आयो देखते हैं Samta equity share capital plus preferential share capital plus reserve and surplus of profit and loss account plus securities premium plus loan for machinery plus long term loan minus Minus fictitious assets minus operating assets minus minus reserves loss From the following information calculate first net assets turnover second fixed assets turnover and third capital and third working capital turnover ratio Preferences share capital 4 lakh equity share capital 6 lakh general reserve 1 lakh profit and loss account 3 lakh 15% debenture 2 lakh 14% loan 2 lakh creditors 1 lakh 40,000 bills payable 50,000 Outstanding expenses 10,000 Plant and machine 8 lakh Land and building 5 lakh Motor car 2 lakh Puniture 1 lakh Stock 1 lakh 80,000 Dators 1 lakh 10,000 Bank 80,000 Cash 30,000 यहां पर Sell for the year 2005 where 30 lakh यहां पर हमको तीन चीज़ों के गड़ना करनी है एक तो net assets turnover दूसरा fixed assets turnover और तीसरा working capital turnover तो यहां हम सबसे पहले देखेंगे कि हमको किन किन चीज़ों के जरूरत है Net assets हमको यहां पर overall अगर हम formula देखें तो एक तो हमको capital employed की जरूरत पड़ेगी fixed assets की जरूरत पड़ेगी और working capital की जरूरत पड़ेगी तो सबसे पहले यहां हम capital employed calculate कर ले हमने देखा कि capital employed में कौन कौन सी चीज़े शामिल होती है तो उन में से share capital reserve and surplus and long term date या फिर जिसे net assets कहते हैं इसको हम इसमें शामिल करते हैं तो question में share capital दिया गया है 4 lakh का, reserve and surplus दिया गया है 6 lakh का, long term date जो है वो दिये गया है 1 lakh के और 3 lakh का, तो total यहां पर हमारा जो capital employed हो जाता है वो हो जाता है 18 lakh का तो यहां पर हम देखें कि तो capital employed की calculation में हम देख रहे हैं कि share capital हमको दिया गया है 4 lakh का, इसमें हम plus कर देंगे equity share capital 6 lakh की, और फिर इसमें हम plus करेंगे long term date, long term date के अंतरकत क्या क्या आ जाएंगे, एक तो यहां पर दिया गया है general reserve 1 lakh का, उसके बाद है profit and loss का balance 3 lakh का, और plus करेंग और plus करेंगे हम इसके 14% loan came on 2 lakh, तो overall capital employed हम calculate कर लेते है 18 lakh से, fix assets चाहिए हमको, तो fix assets यहां पर हम देख रहे है, एक तो यहां पर दी गए है, plant and machinery 8 lakh की, उसके बाद दिया गया land and building 5 lakh का, उसके बाद motor car दी गई है 2 lakh की और इसके बाद furniture दिया गया 1 lakh का, यहने total fixed assets हो जाती है 16 lakh अब क्योंकि हमको working capital चाहिए, तो बहुत आसानी से working capital निकाल लेंगे, क्योंकि हमने देखा कि working capital का formula हम क्या use करते है, current assets minus current liability, current assets हमने देख लिए, हाँ पर 4 lakh दी हुई है, तो current assets हम यहाँ पर देख लें कि 4 चीज़े दी हुई है, current assets related, stock है 1 lakh 80,000 का, data है 1 lakh 10,000 के, bank है 80,000 का, cash है 30,000, यहने total current assets हमारी हो जाती है 4 lakh, इसमें से हम current liability minus कर दी है, तो current liability हम यहाँ पर देख रहे हैं कि creditor है, 1 lakh 40,000 का, bills payable है 50,000 का, और outstanding expenses है 10,000 के, तो यह 3 चीज़े यहाँ पर current liability को show कर रहे हैं, यानि कि 2 lakh total current liability, तो यहाँ पर हमारा working capital हो जाएगा, 4 lakh minus 2 lakh, यानि कि 2 lakh हमारा working capital हो जाएगा, और अब हम बहुत आसानी से turnover ratios calculate कर देंगे, तो first हम जो turnover ratio calculate करेंगे, वो करेंगे net assets पे, तो यह हो जाएगा, net assets turnover ratio equal to net sale or cost of goods, हमने हाँ पर net assets calculate करके रखी हुई है, और divide करेंगे हम इसको total assets, तो यहाँ पर जो sale जो है, वो है 30 lakh, तो 30 lakh divided by total assets हमने हाँ पर calculate किया था, total capital employed वो था 18,000, तो यह हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ सबसे पहले हमको calculate करना है, net assets turn or ratio, जिसका कि formula हम यहाँ पर लिखते हैं, cost of goods, यहाँ पर sale divided by total capital employed, तो यहाँ पर हमने देखा question में कि 30 lakh की total sale दी हुई है, तो 30 lakh divided by capital employed हमने find out किया था, first step में 18 lakh, उससे हम इसको divide कर देंगे, तो यह आजाएगा 30 lakh divided by 18 lakh, यहाँ 1.67 time, second हमको calculate करना है, fixed assets turnover ratio, तो इसका formula हमने देखा था, net sale or cost of goods sold divided by fixed assets, तो net sale यहाँ पर हमको देख गई है, उसके base पर हम calculate कर लेंगे, तो net sale है, यहाँ पर 30 lakh divided by fixed assets हमने calculate किया था, 16 lakh, तो यह हो जाएगा 1.88 time, और working capital turn over यहाँ पर दिया गया है, net sale divided by cost, और working capital turn over के लिए है, यहाँ पर हम use करते है, net sale divided by working capital, तो net sale दिया गया है question में 30,000, divided by working capital हमने find out किया है 2 lakh, तो यह हो जाएगा 15 time, from the following data, calculate stock turn over ratio, 1st, stock at the beginning of the year 25,000, stock at the end of the year 15,000, purchase 70,000, wages 3,000, carriage in word 2,000, 2nd, opening stock 29,000, closing stock 31,000, sale 253,500, gross profit at the rate of 30% on sale, यहाँ पर हमको calculate करना है, stock turn over ratio, और stock turn over ratio के लिए हमको दो चीज़े चाहिए, net sale or average stock, तो यह दोनों चीज़े हमको यहाँ पर find out करनी पड़ेगी, net sale के लिए सबसे पहले तो हम यहाँ पर क्योंकि एक तो बताया गया है, कि opening stock कितना था, purchase कितना किया, और कौन-कौन सूस में expenses दिये, तो इसके base पे हम पहले cost of goods sold calculate करनेंगी, तो यह हो जाता है हमारा cost of goods sold equal to opening stock plus purchase, plus wages है, plus carriage involved है, और इसमें हम minus कर दे closing stock, तो यह हमारा हो जाएगा cost of goods sold बेचेगे माल की लाग, तो opening stock है 25,000, purchase है 70,000, wages है 3,000, carriage involved है 2,000, और इसमें हम minus कर देंगे closing stock 15,000, तो यह आजाएगा 85,000 cost of goods sold, अब यह हमने cost of goods sold तो calculate कर ली, अब हमको चाहिए average stock, तो average stock हमने पहले भी देखा था, average stock का formula, opening stock plus closing stock upon 2, तो opening stock यहाँ पर है 25,000, और closing stock है 15,000, divided by 2, तो यह हो जाएगा 40,000 divided by 2, यानि कि 20,000 average stock, अब हम stock turnover ratio calculate कर लेंगे, net sale divided by average stock, तो यह हो जाएगा 85,000 upon 20,000, 4.25 time, second condition में, जबकि cost of goods sold, तो stock turnover की ratio के लिए हमको चाहिए cost of goods sold और average stock, तो cost of goods sold की calculation के लिए हम करेंगे opening stock plus purchase plus wages plus carriage import और उसमें हम minus कर देंगे closing stock, second, यहाँ पर भी हमको stock turnover ratio ही calculate करना है, तो cost of goods sold पहले हम calculate कर लेंगे, और यहाँ cost of goods sold के लिए हमको अलग formula लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हमको sale और gross profit दिया गया है, तो sale जो है वो 2,53,500 है, और इसमें 30% जो है वो gross profit है, तो इसका 2,53,500 का 30% हम gross profit इसमें से minus कर देंगे, यानि जो sale होती है उसमें gross profit को minus कर दिया जाए, तो जो difference बचता है, यानि वो cost of goods sold रहा होगा, क्योंकि हम देखते हैं कि sale जब हमको calculate करनी पड़ती है, तो हम cost of goods sold में profit को जोड़ देते हैं, जो भी माल बनाने की लागत आती है, उसमें profit को जोड़ने के बाद जो amount आती है, वही amount जो है, वो विक्रे मूले उसी पर निरधारित किया जाता है, तो यहाँ पर cost of goods sold हो जाएगा, sale minus gross profit, यानि 2,53,500 और इसका 30% यानि कि 76,050, यानि 1,77,450, तो यह हमने cost of goods sold कैलकुलेट कर ली, अब हम average stock कैलकुलेट कर लेंगे, तो average stock का हमने formula देखा, opening stock plus closing stock divided by 2, तो opening stock है हमारा 29,000 और closing stock है 31,000 divided by 2, यानि 60,000 divided by 2, यानि 30,000, तो यहाँ हमने cost of goods sold और average stock दोनों कैलकुलेट किया, अब हम निकालेंगे stock turnover ratio, जो कि हो जाएगा cost of goods sold upon average stock, यानि 1,77,450, divided by 30,000, 5.915 times. Stock turnover ratio is 6 times, cost of goods sold is 2,40,000, stock in the beginning is Rs. 10,000, more than the stock in the end. Calculate stock in the beginning and end at the end, यहाँ पर हमको बताया गया है कि जो stock turnover ratio है, और इड़ी बता दिया गया है कि वो 6 गुना है, यानि अब तक हम जिसकी calculation कर रहे थे, वो calculate करके दे दिया गया है, stock turnover ratio जो है, वो 6 गुना है, 6 time है. Cost of goods sold, बेचे गया माल की लागत बता दी गई है, 2,40,000, प्रारम में stock, जो है, वो अंत के stock से 10,000 अधिक है, यानि कि opening stock, जो है, वो closing stock से 10,000 जादा है, तो कितना रहा होगा, यह हमको calculate करना है. और यहाँ पर हमको बोला है, कि opening and closing stock calculate करना. तो चलो, सबसे पहले तो हमको जो चीजे दी गई है, उसके base पे हम चलते हैं, कि कहां तक हम पहुँच पाते हैं, तो सबसे पहले हम देख रहे हैं, कि हमको पता है, stock turnover ratio 6 है. तो हम formula यहाँ पर लगाएंगे, stock turnover ratio equal to cost of goods sold upon average stock. तो stock turnover ratio है, 6 equal to cost of goods sold 2,040,000 upon average stock नहीं है, यह हम find out करेंगे. Cross multiplication करते हैं, हम इधर आ जाता है, 6 into average stock equal to 2,040,000 और average stock calculate हम करते हैं, तो हो जाता है, 2,040,000 upon 6, यानि 40,000. तो average stock हमको मिल गया 40,000. अब average stock क्या होता है, हमने देखा, opening stock plus closing stock divided by 2. तो अब हम closing stock calculate कर लें, हम यह माल लेते हैं, कि opening stock जो है, वो x है, और closing stock से वो 10,000 अधिक हैं. यानि कि अगर opening stock x है, तो closing stock कितना होगा, x plus 10,000. और total जो है, वो average stock जो है, वो तो हमने calculate कर लिया है, कि 40,000 है. तो यह हो जाएगा, 40,000 equal to x plus 10,000 plus x upon 2. cross multiplication हम करेंगे, 40,000 into 2, यानि 80,000. और यहाँ पर जब हम bracket solve करेंगे, तो यह हो जाएगा, x plus x, यानि 2x, और 10,000. 2x plus 10,000. फिर हम यहाँ पर देखेंगे, 2x plus 10,000 यहाँ पर है, 2x को अगर हम यही रहने दें, और 10,000 को हम पक्षांतर करके, 80,000 के पास ले आए, तो यह हो जाएगा, 80,000 minus 10,000 equal to 2x. या फिर हम इसको लिखें, 2x equal to 80,000 minus 10,000. तो यह हो जाएगा, 2x equal to 70,000, और x equal to हो जाएगा, 70,000 upon 2, यानि कि 35,000. हमको x की value मिल गई 35,000, यानि closing stock हमने ग्याद कर लिया 35,000. तो opening stock जो है, वो closing stock से 10,000 जाता है, यानि कि opening stock जो है, वो x plus 10,000 है. तो x की value हमने find out कर लिया 35,000, प्लस 10,000 अगर हम कर देते हैं, तो 45,000 हमको closing stock की value मिल जाएगी. From the following calculate, opening stock plus closing stock. From the following calculate, first opening stock, second closing stock. Stock turnover ratio 6 times, gross profit 20% on sale, sales 3,60,000, closing stock is Rs. 15,000 in excess of opening stock. यहाँ पर भी हमको वही चीज़े दी गई है, जो अभी तक हमने पिछले question में बनाई, लेकिन एक चीज़ इसमें नया है, कि यहाँ पर जो profit है, उसके base पे हमको sell calculate करना है, और फिर उसके बाद हम cost of goods sold पे जाएंगे. एक महत्पूर्ट चीज़ जो दी गई है, वो है stock average अनुपात, यानि stock turn over ratio दिया गया है, और इसी को base मान के, इसी को पकड़ के हम बागी चीज़ calculate कर लेंगे. तो चलिए, सबसे पहले हम stock turn over ratio के अधार पे देखते हैं, कि हम क्या क्या find out कर सकते हैं, तो यह हो जाएगा, stock turn over ratio equal to cost of goods sold divided by average stock. अब हम को cost of goods sold की ज़रत पड़ गई, तो cost of goods sold calculate कर लेंगे. तो यह हो जाएगा, cost of goods sold बराबर, तो यह हो जाएगा, cost of goods sold equal to sale minus gross profit, क्योंकि अगर gross profit दिया गया है, तो भी हम बहुत आसानी से cost of goods sold calculate कर सकते हैं, जिसे कि पिछले कई question में हमने किया है, तो यह sale जो है, वो है, 3,60,000 और इसी 3,60,000 का 20% जो है, वो gross profit है, तो 3,60,000 का 20% हो जाएगा, 72,000, 3,60,000 minus 72,000, तो यह हो जाएगा, 2,88,000, तो यहाँ पर हम बहुत आसानी से stock turnover ratio के आधार पर average stock calculate कर लेंगे, क्योंकि stock turnover ratio है 6, तो यह हो जाएगा, 6 equal to cost of goods sold, 2,88,000 upon average stock, और जब हम cross multiplication करेंगे, तो यह हो जाएगा, 6 into average stock equal to 2,88,000, और next step में यह हो जाएगा, average stock equal to 2,88,000 upon 6, जयानी कि average stock हो जाएगा, 48,000, अब दो चीज़े हमको यहाँ पर मिल गई है, एक तो हमको average stock मिल गया है, और दूसरा हमको यह बता दिये हैं कि जो closing stock है, वो opening stock से 15,000 जाएदा है, तो यहाँ पर भी हम opening stock को मान लेते हैं, x, अब average stock को क्या formula है, average stock equal to opening stock plus closing stock upon 2, तो यहाँ पर हम लिखेंगे, average stock यानी 48,000 equal to opening stock यानी x plus closing stock यानी x plus 15,000 upon 2, और फिर हम cross multiplication करेंगे, 48,000 into 2, और equal to x plus x, यानी 2x plus 15,000, तो यह हो जाएगा, 96,000 equal to 2x plus 15,000, और फिर next step में हो जाएगा, 96,000 minus 15,000, जब 15,000 का पक्षांतर करेंगे, तो यहाँ फिर हम इसको लिख सकते हैं, 2x equal to 96,000 minus 15,000, यानी 2x equal to 81,000, और x equal to 81,000 upon 2, यानी 40,500, अब x की वेले हमने find out कर ली, 40,500, और closing x जो है, वो opening stock है, और closing stock क्या था, वो opening stock से भी 15,000 जादा था, यानी closing stock किता हो जाएगा, 40,500 से 15,000 जादा हो, यानी यह हो जाएगा, 40,500 plus 15,000, 55,500 हो जाएगा closing stock, Calculate data's turnover ratio and average date collection period for the year 2001 and 2002 from the following information, Sundry data's 1st April 2001, 35,000, 31st March 2002, 45,000, Bills receivable, 1st April 2001, 5,000, 31st March 2002, 15,000, Provision for doubtful dates, 1st April 2001, 3,500, 31st March 2002, 4,500, Total sale, 3,70,000, sales return, 10,000, cash sale, 60,000, इस प्रश्न में हमको जो calculate करना है दो पॉइंट वो है data's turn or ratio और दूसरा average date collection period यह नए पॉइंट्स हैं हाँपर, जानकारी हमको जो दिये गई है वो opening data, closing data and opening date date के दे गई है, opening bills receivable, closing bills receivable के दे गई है, और opening doubtful dates and closing doubtful dates का संदिक दिरेण वतु प्रावधान का प्रारंविक और वो दिया गया है, साथ में हमको मालूम है कि विक्राय कितना है, विक्राय वापसी कितना है, और इसमें से नगत विक्रे कितना है हमने देखा कि data's turnover ratio की calculation के लिए हमको दो चीजे चाहिए एक तो net credit sale और दूसरा average credit collection period के लिए हमको चाहिए data's turnover ratio तो सबसे पहले तो हम यह देख लें कि data's turnover ratio कैसे निकाले और इसके लिए हम net credit sale और average data's कैसे निकाले तो सबसे पहले हम निकालेंगे net credit sale अब क्योंकि इस question में total sale दी गई है sales return दिया गया है cash sale दी गई है इन तीनो topic इन तीनो points के आधार पर हम बहुत आसानी से credit sale calculate कर लेंगे total sale है 3,70,000 इसमें sales return हो गया है 10,000 तो 3,70,000 में हम 10,000 माइनस कर दे यह है total sale total sale मतलब होता है cash plus credit तो total sale 3,60,000 में से 60,000 जो है वो cash sale है याने बागी जो बचा वो credit sale है तो 3,70,000 माइनस 10,000 माइनस 60,000 याने net credit sale is equal to 3,00 यह हमने net credit sale निकाल लिया अब हम निकाल ले average data तो बहुत आसानी से हम निकाल लेंगे average data के लिए formula यूज करते हैं opening data minus closing data कौन है हमारे हाँ पर एक तो जो data दिये गए वो और दूसरा जो bills receivable है वो दोनों ही हमारे data होते हैं तो यहां पर हम opening data और closing data और opening bills receivable और closing bills receivable दोनों के आधार पर average data निकालेंगे तो opening data है हमारे 35,000 के और opening bills receivable है 5,000 का यानि यह हो गया opening balance 40,000 उसके बाद closing data है हमारे 45,000 के और closing bills receivable है 15,000 का यानि यह हो गया हमारा 60,000 तो यहां 40,000 divided by 60,000 upon 2 यानि कि 50,000 जो है वो हमारा average data निकल जाएगा अब जो भी चीज़े हमको चाहिए थी वो हमने calculate कर ली तो पहले हम निकालेंगे data's turnover ratio जिसका formula है net credit sale divided by average data net credit sale हमने find out कर लिया था 3,000 divided by average data हमने find out कर लिया 50,000 तो यह हो जाएगा 6 times अब इसके आधार पर हम बहुत आसानी से average credit collection अब इसके आधार पर हम बहुत आसानी से average credit collection period calculate कर लेते हैं जो कि हो जाएगा 12 month divided by data's turnover ratio 12 upon data's turnover ratio 6 time हमने calculate किया है तो 12 upon 6 यानि 2 month जो हो जाएगा वो average credit collection period हो जाएगा झाल